हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कसक काय, कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, CLAT एग्जामिनेशन हो चुका है एंड अब बच्चों के मन में सवाल हैं कि क्या सर कुछ और एग्जामिनेशंस हैं जो हम दे सकते हैं, या वो बच्चे जिन्होंने CLAT एग्जामिनेशन नहीं दिया शायद उनको इन्फॉर्मेशन नहीं थी, या फिर अगर वो उसको नहीं देना चाहते थे लेकिन अब वो देख रहे हैं ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी जहाँ पर उनको लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन एक ऐसा मिल जाए जिसकी मदद से वो इंडिया के अच्छे कॉलेजेस में जाकर अपने करियर को स्टैब्लिश कर सकते हैं। तो yes guys and girls, I have a great opportunity for you guys. यहाँ पर हम बात कर रहे हैं MHCET Law Entrance Examination की। जी हाँ, MHCET Law Entrance Examination के अंतर्गत आपको क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, किस दिन ये एग्जामिनेशन होगा, ये सब कुछ बताने के लिए ये सेशन रखा गया है। हाउएवर, अगर अभी तक आपने इस सेशन को लाइक नहीं किया है, जल्द से जल्द इस सेशन को लाइक कर दीजिए। एंड अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सकें। So without wasting much of your time, जल्दी से देखते हैं कि एग्जाम डेट्स क्या आई हैं। तो फिफ्थ फाइव ईयर एलएलबी के लिए और थ्री ईयर एलएलबी के लिए डेट्स जो है वो अनाउंस करी जा चुकी हैं। फाइव ईयर एलएलबी के लिए जो डेट्स हैं those are May seventh and May eighth. वहीं अगर हम बात करते हैं थ्री ईयर एलएलबी की तो इलेवेंथ ऑफ मार्च से थर्टींथ ऑफ मार्च तक जो है ये डेट्स यहाँ पर रखी गई हैं। सवाल ये उठता है कि सर एलिजिबिलिटी क्या है? एलिजिबिलिटी बहुत क्लियर कट है। अगर आप फाइव ईयर एलएलबी में अपने आप को रजिस्टर करना चाहते हैं गाइज एंड गर्ल्स, तो क्लास ट्वेल्थ आपने की होनी चाहिए और उसमें आपके कम से कम 45% जो हैं वो मार्क्स होने चाहिए। वहीं अगर हम थ्री ईयर एलएलबी की बात करते हैं तो उसके लिए आपको ग्रेजुएशन जो है वो होना चाहिए और उसमें आपके 45% मार्क्स होने चाहिए। वेरेस जब हम बात करते हैं, अ, S T S C category के लिए तो उसके लिए फोर्टी, अ, 40 मार्क्स जो है वो यहाँ बताए गए हैं। बाकी यहाँ पर आपको जो कैटेगरीज है उनके लिए 42 मार्क्स हैं, ये यहाँ पर दिख रहा है। चलिए अब बात कर लेते हैं MHCET Law के सिलेबस के बारे में। तो 5 ईयर की अगर बात करें तो आप देख सकते हो 5 अलग-अलग सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिन पर आपको टेस्ट किया जाएगा। Legal aptitude and legal reasoning, general knowledge and current affairs, logical reasoning and analytical reasoning, English and basic mathematics. जब आप इन सभी चीज़ों को देखोगे तो आप ये रियलाइज़ करोगे कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर वेटेज जो है वो दिया गया है legal aptitude and logical reasoning को। इसके अलावा जनरल नॉलेज को आपको यहाँ 30 मार्क्स जो है वो यहाँ पर दिए गए हैं, इंग्लिश जो है उसमें भी 30 मार्क्स दिए गए हैं और बेसिक मैथमेटिक्स में आपको देखने को मिलेंगे 10 मार्क्स। तो सबसे कम वेटेज यहाँ पर मैथ्स का है, आप देख सकते हैं 150 क्वेश्चंस होंगे, 150 टोटल मार्क्स होंगे। अगर आप सही दिशा में तैयारी करते हो तो yes, it will be very easy for you to crack this examination.
अगर हम पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अमलोक चंद लॉ कॉलेज जो है ये इसके अंतर्गत आता है। हाउएवर ये किसी नंबर बाय नंबर नहीं है, ऐसा मत समझिएगा इनकी कोई रैंकिंग है, नहीं, ऐसी कोई रैंकिंग यहाँ पर नहीं है। रैंडमली ये जो है यहाँ पर आपको कॉलेजेस दिख रहे हैं। सो भारतीय विद्यापीठ या फिर D Y Patil law college, JLC Mumbai का नाम आई डोंट थिंक मुझे आपको बताने की ज़रूरत है। I L S Pune, L L M Nagpur, M P law that is Manikchand Phade law, sorry Manikchand Pahade law college Aurangabad, या फिर M S S law college, या R T M N U Nagpur, या फिर S C L C Pune. इस तरीके से आप देख सकते हैं कितने सारे कॉलेजेस जो हैं वो आपके इसके अंतर्गत पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटी में आते हैं। सबसे आ, अच्छा कॉलेज जो कंसिडर किया जाता है यहाँ पर, उनमें से सबसे अच्छा कॉलेज जो है वो है जीएलसी मुंबई। जीएलसी मुंबई बहुत ही ज़्यादा रेप्यूटेड कॉलेज है। ये कॉलेज जो है 1855 में बनकर तैयार हुआ था और इसको oldest college of law school of Asia भी कंसिडर किया जाता है। यहाँ से बहुत सारे हमारे uh, जो लीडर्स हैं जैसे कि बाल गंगाधर तिलक जी जो हैं ये यहाँ से पढ़े हुए हैं। प्रतिभा पाटिल जी जो हैं वो भी इसी कॉलेज की एलुमनाई रह चुकी हैं। इनके अलावा मोर देन सिक्स चीफ जस्टिसेस जो हैं वो आपको जीएलसी मुंबई से देखने को मिलेंगे। बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं वो आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं कि जीएलसी मुंबई जो है इसका अगर हम एलुमनाइज को देखें तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग यहाँ पर आपको देखने को मिलता है इनका कनेक्शन। इसके अलावा university of Mumbai law academy that is U M L A, ये जो है ये यूनिवर्सिटी बनकर तैयार हुई थी 2015 में। हाउएवर ये वर्ल्ड क्लास इंस्टीट्यूशन कंसिडर किया जाता है और यहाँ से भी बहुत सारे एक्सेप्शनल लॉयर्स और लीगल एलिमिनरी लीगल ल्यूमिनरीज जो हैं वो निकल कर आगे गए हैं। I don't think this college again requires any introduction. This is the Rizvi Law College जो कि लोकेटेड है आपके मुंबई में। ये बांद्रा में आपके ब्यूटीफुल सिटी जो बांद्रा की है वहाँ पर आपको ये देखने को मिलता है। ये कॉलेज 2002 में स्टैब्लिश हुआ था and again it is considered to be one of the most aspired college of Mumbai for law students. I L S Pune, I don't think मुझे बताने की ज़रूरत है। I L S Pune जो है ये स्टैब्लिश हुआ था 1924 में। ये कॉलेज अगेन बहुत ही ज़्यादा फेमस कॉलेज है। आप इस कॉलेज में जाएंगे अगर तो आप देख सकते हैं कि इस कॉलेज को रैंक वन भी बोला गया था इंडिया टुडे के द्वारा। एंड साथ ही साथ ये वो कॉलेज है जिसमें बहुत सारे लॉ फर्म्स जैसे कि इंडियन लॉ सर्विसेज या फिर Dua and associates of Bangalore, Khaitan and company, H D F C, I C I C I, Mahindra, K P M G, ये सारी कंपनीज जो हैं वो यहाँ पर अपने प्लेसमेंट्स के लिए, प्लेसमेंट ड्राइव के लिए आते हैं। इसके अलावा sir D E S Navalam Naval Mal Firodia Law College of Pune. This is again an important law college. Then Shankar Rao Chavan Law College of Pune, this is again a famous one from the city of Pune, जो कि महाराष्ट्र में है। एंड यहाँ पर जो है ये कॉलेज को स्टैब्लिश किया गया है फॉर्मर होम मिनिस्टर के द्वारा, जो कि यहाँ के श्री शंकर राव चव्हाण जी हैं। इसके अलावा doctor Ambedkar college, again a very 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 famous college of Nagpur. ठीक है, तो नागपुर सिटी में आपको ये कॉलेज देखने को मिलता है, that is the Ambedkar college. And ये कॉलेज बनकर तैयार हुआ था in the year 1925। Again ये वो कॉलेज है जहाँ से बहुत सारे जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट निकले हैं, बहुत सारे high court and district court जजेस भी, साथ ही साथ politician such as Nitin Gadkari ji, Devendra Fadnavis ji, ये सभी के सभी जो हैं इस पर्टिकुलर कॉलेज के एलुमनाई हैं। इनके अलावा sir Saint Wilfred's law college Mumbai, ये भी एक बहुत अच्छा लॉ कॉलेज है जो कि मुंबई में सिचुएटेड है, पनवेल के अंदर, तो आप इस कॉलेज को भी यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो बहुत बड़े-बड़े कॉलेजेस इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के अंतर्गत आपको अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप जाकर यहाँ से अपनी पढ़ाई को जो है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। बट इन सभी को करने के लिए करना क्या पड़ेगा, आपको एक एग्जामिनेशन है जिसका नाम है MHCET Law Entrance Examination, इसको जो है आपको क्लियर करना होगा। मैंने आपको बताया इसमें वही सारी चीज़ें जो है टेस्ट करी जाएंगी जो आपके CLAT एग्जामिनेशन में टेस्ट करी जाती हैं। बस यही है कि इसका पूछने का क्वेश्चन पैटर्न थोड़ा सा चेंज होता है, तो आप उसको ज़रूर देखें। इसके साथ ही अगर आप में से कुछ बच्चे हैं जो इस एग्जामिनेशन के लिए सीरियस हैं और चाहते हैं कि Unacademy के साथ जुड़कर आप अपनी इस तैयारी को जो है असली उड़ान दें, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि Unacademy के डिफरेंट पैकेजेस जो हैं वो आप कंसिडर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी जो ऑफर चल रहा है वो है 12 मंथ्स के Subscription पे आपको 1 मंथ का फ्री एक्सटेंशन देखने को मिलेगा। However there are also 6 months का Subscription या 3 मंथ का Subscription जो आप जाकर परचेज कर सकते हैं। लेकिन इन सभी को परचेज करने के लिए you need to use a code that is BAR5. जैसे ही आप ये BAR5 कोड का यूज़ करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट Unacademy के पोर्टल पर देखने को मिलेगा। सो आई वुड सजेस्ट अभी जाइए and make a good investment for yourself. With this, I am signing off. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.